वेलकम तो प्रिंस क्लासेज बच्चो आज आम SST का लेशन 14 चाप्टर पढ़ेंगे चाप्टर का नाम है कमिंग अप दे बिटीस एंड दे रिवोल्ट आप 1857 बिटीस का आगमन और 1857 का बिद्रोह का बारा में हम आज पढ़ने वाले हैं ठीक है बच्चो तो चलो सुरू करता हैं पहले जमाने में पहले के जमाने में इंडिया चार चीज के लिए जनरली फैमस हुआ करती थी अब भी कुछ इन में से कुछ चीज के लिए इंडिया फैमस है यह वो चार चीज क्या है पहले तो है Spices आज भी इंडिया Spices के लिए अपने Spices के लिए Famous है Second चीज है Cotton Textile इंडिया Cotton Textile के लिए Famous है Famous थी आगे का जमाना में और Third thing is Jewelry and the Fourth thing is Pearls इन चारो चीजों की वज़े से हर एक foreign country, हर एक बाहर की देश इंडिया का साथ बेपार्क करने चाहती थी ठीक है, तो क्यों क्योंकि इंडिया का जो सामन है उसका बहुत ज़्यादा डिमान था वाल्ड में, especially यूरोप में, बहुत ज़्यादा डिमान था इंडिया का Spices और Cotton भी ठीक है, तो इंडिया का साथ पहले जो Trade करने आये उनमें से सबसे पहले कौन थे Arabs, आपको याद रखना होगा सबसे पहले थे Arabs, Arabs were the first to come to India for Trade, ठीक है कौन थे, आरब थे सबसे पहले, ठीक है फिर बाद में आये Portuguese आपको ये sequence याद रखना पड़ेगा बच्चो, सबसे पहले आरब सबसे पहले कौन आया आरब, सबसे पहले आरब उसके बाद Portuguese उसके बाद Dutch उसके बाद British, उसके बाद आये French, जो कि last European थे, जो Trade के Purpose से इंडिया आये थे ठीक है बच्चो, अब एक एक करके बच्चो पढ़ेंगे कि Portuguese केसे आये, कब आये और क्यों आये, थीक है फिर पढ़ेंगे Dutch के बार में, फिर पढ़ेंगे British के बार में, फिर पढ़ेंगे French के बार में कुछ जादा नहीं पढ़ेंगे, बस ब्रिटिस के बार में ही उसका बाद 1857 डिवोल्ड तक हम लोग पढ़ेंगे होगा उसलिए आपका ज्यादा इंट्रेस्ट हो उसलिए मैं थोड़ा डेप्ट में लाया हूँ ज्यादा डेप्ट भी नहीं लाया हूँ कि आपको बोरिंग ना फिल होए ठीक है तो एक एक करके चलो बच्चों पढ़ता है यह पॉर्टुगीज का एक वाइजर थे जो आप इंडिया को डिस्कवर के यह थे किसके भाया केप आप गुड़ हॉप यह आफ्रीका में है केप गुड़ हॉप यह आफ्रीका में उसी के थ्रो से वह आके इंडिया में पहले बार पहुंचे थ्रू सी रूट से पहले जल से कोई रूट नहीं था पानी से कोई रूट नही थे जो सबसे पहले लीड कर रहा था जहाज उसका जो पाइलट था उसका वह एक गुजराथी पाइलट था उसका नाम था अब्दुलमाजी ठीक है यह भी कुछ जानने वाला फैक्ट है आप जान लिजे इंडियन में सामिल थे ठीक है तब भासकड़ामा आके पहुंचे कहा तरल दाके उस्टाइम के जो कींग थे उनके नाम था जामरी उनके नाम को क्या था यहाँ जैममारी वह बहुत इ। बहुत जलिय वह भी चाहते थे ट्रेड करने के लिए तो उन के उस्ट्रोपोसाल दे मैं गया थ्रेड करने के लिए उसे only का क्शेप्त है नहें आरे रिय सेस उसी और एक आलिकट कहां है बच्छो के रहा में आपको यह चीज याद रखना है उसके बाद इन 1505 मतलब 15005 कि पॉर्टुगाल का कि देखे कि चलो अच्छा बिजनेस हो रहा है तो एक गवर्णर इंडिया में साइन करते हैं गवर्णर को भेशते हैं गवर्णर बना के भेशते हैं कि वो इंडिया का ट्रेड को समहा लेगा ठीक है उसके साथ साथ वो एक छोटा सा फोर्स भेजे छोटा सा उनका फोर्स का टुकडा भेजे कि अपना बिजनेस को वो सेप्टी सिकुरूटी देने के लिए तो 15005 में फ्रांसिसको डी अलमीडा को भेजे बात जो गवर्नर आये अलफांसो दी अलवे क्यूरी की कौन आये अलफांसो दी अलवे क्यूरी की सही मायनों में इन्हें बोला जाता है दा रियल फाउंडर आप पॉर्टुगल पावर इन इंडिया किसे अलफांसो दी अलवे क्यूरी की सही मायना में रियल फाउंडर आ गवार इन्डिया बोला जाता है क्यों वो आते ही गोवा को एक्वी एर के लिए 7459 contenido के लिए वो सुल्तान व बिजेपूर से अपने 1510 में ये गोवा न में गोवा को ले गये गए झीतली गगा कू सुल्तान व बिजेपूर से बड़ा आसानी से जीत गये फिर आये 1520 टाइन में नीनोदा चुना नाम के एक governor आये ये next governor क्योंकि इनके governor हर 3 साल में बदलता रहता था यह अपना headquarter कोचिन से गुआ ले गए यह अपना headquarter कोचिन से गुआ ले गए ये थोड़ा बहुत जानकारी Portuguese के बारा में मैंने दे दिया छोड़ है कि और पहले यरोपियंस थे जो की जो कि इंडिया को सीब्रो से अध्यस मोऊट सब आ थे तो उनके बारे मैंने कुछ डी टेलल से आपको दे दिया इसलिए दे दिया अब चलो नेक्स्ट किसने आये थे पहले आ रहा फिर फॉर्टुगी फिर आये थे डच ठीक है जादा नहीं पढ़ना है हमें डच के बारे में बस इतना आप जान लिजिए कि यह जो डच है यह डच के आप दूसरी यह कॉनलिस डी हॉंट मैं यह फर्स्ट डच मैं थे जो की सुमात्र और मंतम में 1596 में आये थे ठीक है डच फांड़े यह फास्ट फैक्टरी इन मुसली पटनम इन 1605 मतलब 1605 में यह पहले आपना फैक्टरी अस्टाबलेस किये थे डच यह मुसली पटनम अंद्रवदस में है बच्चो ठीक है यह डच पहली बार उसके बाद आये थे पहले पॉर्थुगीज आप फिर पॉर्थूगीज रच फिर इसके बार हम पढ़ते हैं मैं बिटिस और फ्रेंच के बार हम ब्रिटीच जो आय वो तो जाने का नाम ही नहीं लिए बच्वाश श्रेंश द्लास्ट में जो की आयो हब ही थे इंडिया में यह फ्रेंश जो यूपे को आए थे ट्रेड करने के लिए गए 1947 में छोड़के तो 300 साल का उनका सफर था इंडिया में तो उनके बारा में तो डिटेल्स में पढ़ेंगे आगे चलके बड़े होंगे आप तो और भी डिटेल्स में पढ़ेंगे मैं कुछ आपको मज़दार इंफरमेशन देने की कोर्सिस किया हूँ चलो पढ़ते हैं बचो 1600 में कुछ ब्रिटिस मार्चर्स थे जो बेबारी थे वो मिलके इस्ट इंडिया कंपानी बनाये थे कि कौन सा कंपानी बनाये थे बचो इस्ट इंडिया कंपानी मनाये थे कंपानी का नाम दिये थे इस्ट इ गए इंडिया में मुगल एंपरर जहांगिर से उन्हें बजिनस करने के लिए पर्मिशन मिल गया ट्रेड करने के लिए यह इतना आसान नहीं था इसका सफर आप पढ़ेंगे तो आप धीरे-धीरे जानने आपको मिलेगा कि पहले पर्मिशन उन्हें नहीं मिला फिर कैप्ट अपने ट्रेड सेंटर्स बॉंबे और माडरास में एस्टाबलिस करने लगे ठीक है बचो तो इस तरह से ब्रिटिस इंडिया में आ गए ठीक है ज्यादा डिटेल्स धीरी-धीरे करके पढ़ेंगे तो पहले फ्रेंच का वान हम कुछ जान लेते हैं यह लास्ट यूरोपे लास्ट यूरोपेन बच्चो फ्रेंच थे जो इंडिया को अब ट्रेड का पर्पोज में आये हुए थे लास्ट यूरोपेन थे फ्रेंच फ्रेंच वे द लास्ट यूरोपेन तो कम तो इंडिया विद पर्पोज अप्रेड वो 1667 में आये थे उनका हैड कॉन था फ्रांक यह उनके हेड हुआ करते थे फ्रेंस टू सेट आप ए ट्रेडिंग कंपनी इन एस्टाबिस सेंटर इन चंदननगर इन बेंगल एंड पॉंडिचरी फिर उनके बीटिस के साथ होता है और वह क्वंडिचरी में सीमित होके रहे जाता है बेंगल ब्रिटिस ले जाते हैं क्योंकि बेंगल बहुत मेजर डिस्टिनेशन था ट्रेड करने के लिए ठीक हर किसी को बंदवल पैसंद था इन बेंगल के वज़े से दो-दो काफी फैमोस हिस्टरिकल फाइट लड़े जा बैटल अफ प्लेसी का बड़ना बैटल अफ प्लेसी बचो यह जो बैटल अफ प्लेसी होता है तो आपको एक चीज में बता दू बैटल अफ प्लेसी यह एक प्लेस का नाम है प्लेसी इसको पलासी भी कहते है ठीक है पलासी भी इसका नाम क्या है बचो बैटल अफ प्लेस भी कहते हैं क्या कहते हैं बच्छो इसका दूसरे नाम एक चुलि अभी का नाम है पलाशी यह वेस्ट बंगॉल में है ठीक है यह बेटल अप प्लेशी वास 14 जून 23 1757 में अपका बुक में सिर्फ 1757 दिया है तो यह यह भी जान रखिए जून 23 1757 में रेजल डिकलर होते यह बेटल हुआ था उस टाइम को जो नवाब बेंगल के थे नवाब बेंगल उनका नाम था सिराज अदुल्ला ठीक है इस सिराज अदुल्ला का साथ एंड ब्रिटिस आर्मी के बीच में बेटल अप प्लेशी हुआ था लेकिन बच्छो इसके कुछ कुछ जानने वाली आपको बात मैंने लिख रखा है ब्रिटिस आर्मी जो हुआ था ना बच्छो ए जो ब्रिटिस आर्मी ब्रिटिस आर्मी सिंगल आर्मी नहीं थी क्योंकि मीर जाफर इस सुरी इस सिराज अदुल्ला है यह इनके पास बहुत सोल्जर्स थे करीबन 50,000 सो उन्हें मुठीवर ब्रिटिस हरा नहीं पाते कभी नहीं हरा पाते तो फिर इस बैटल अप लेसी में सिराज अदुल्ला डिफिट क्यों हुए घर के दुस्मन के वज़े से सिंपल लॉजिक है जब भी कोई भी बड़ा यूद्ध कोई भी जीता है इतिहास गवा है अपने घर में ही कोई ना कोई अपना दुस्मन रहता है जो उन्हें मदद करता है तो ब्रिटिस को मदद कुण लोग किये मेर जाफर किये राय दुल्लाव जगत सेट और आमी चान इन चारों ने ब्रिटिस को हैल्प किया जिसके वज़े से इतना बड़ा फिप्टी थाउजन सोल सेट रहने का बावजूद भी नवाप बेंगल से राज दुल्लाव डिफीट हुए थे बैटल अप प्लेसी में क्यों इनका फाइदा क्या था इंग्रेज बोले अगर आप हमें हेल्प करोगे नवाप बेंगल को डिफीट करने के लिए तो हम मिर्जाफर को बोले हम आपक मिर्जाफर को उस ताइम गर्दी का लॉप हर किसी को था बड़ा ग्रीडी था हो तो बोला चलो इससे अच्छा डील क्या हो सकता है तो यह इतना बड़ा फिफ्टी थाउजंट का अपना सोल्जस रहते हुए भी में सिराज दुल्ला आखिर में यह हार जाता है यह बैटल हार जाता है तो ऐस पर दब प्रामीच फोट जैसे अउननों किया था उस प्रामीच थे बड़ा है उसके बाद कौन कीग हो आओगा में जाफर किंग होा होगा में दाelnि में जाफर इसके बड़ क्या देगा देलों हो बहुत चलाख है उन्हें क्या मिलेगा मीर जाफर गेव लार्ज समसम मनी पैसा दिया प्लस क्या दिया दा जमीदारी आप 24 प्रगनाज अब दा इंग्लिस जमीनदारी दे दिया 24 प्रगनाज जो आप उस से टेक्स आप कलेक्ट कर पाऊ हुए ठीक है ये था बेटल आफ प्लैसी का कुछ हिस्टरियन बात आप ये याद रखो कि नवाव बेंगल सीराज दुला और बिटिस का आर्मी का बीच में हुआ था लेकिन बिटिस आर्मी भी चार जन मिले हुए थे मिर जाफर, मिर जाफर, राय दुल्लब, जगत सेट और आमी ठीक है ये बात आप ध्यान में रखेंगे ठीक है देन नेक्स्ट पढ़ेंगे बेटल आफ बक्सर ये एक इंपोर्डन प्लेस है बक्सर बच्चो बक्सर कहां है हर प्लेस कोई ने कोई जगह में तो लड़ा होगा जैसा हम लग पढ़े प्लेसी मतलब पलासी वेस्ट बच्चो बक्सर बिहार में है बच्चो बक्सर बिहार में है बच्चो कहां है बिहार में है बक्सर बेटल आफ बक्सर टुक प्लेस इन 1764 में हुआ था ये मीर कासिम तीन जन मिल के लड़े थे मीर कासिम आवात का राजा सुजाओ दुल्ला और मुगल का राजा सहालम टू ये तीन जन मिल के बिर्टिस के साथ लड़े फिर भी हार गए ये मीर कासिम कोन है बचो ये जो मीर जाफर था ना बचो मीर जाफर था ये मीर कासिम was the son-in-law of मीर जाफर उनके जमाई थे ठीके, ये मीर कासिम उनके जमाई थे इसके मीर कासिम मिर जाफर की जमाई थे जो कि मिर जाफर को नहीं याद गिरा बच्चो जो कि Battle of Plessy में Britices को help किये थे सिराज गुला को defeat करने के लिए सिराज गुला को हराने के लिए जिसने मदद किये थे उनके जमाई थे मिर कासिम लेकिन ये उनके खिलाब जंग छेड दिये तीन जन मिलके भी उन्हें हरा नहीं पाए ठीक है बच्चो दे कंबाइड आर्मीज वेर डिफिटेड बाइड इंग्लीज फोर्स और इंग्लीज का तरफ से किसने लड़ा लड़ा ही लड़ी थी मैजर हैक्टर मुन्रो ने एड़ बक्सर में आक्टरबर 22 1764 में इन्होंने ह हर गए थी यह हार गए थी ठीक बच्चो बेटल अब बक्सर में इनका हार हुआ था किसका बेटल अब बक्सर में जो तीन जन मिलके लड़े थे मीर कासीम नावाप आवत जो कि सुजाव दुल्ला थे और मुगल एम्परर सहालम ठीक है बच्छो चलो उसके बाद भेक्त्री तो हो गया अब बेंगोल मिल गया बिहार मिल गया मतलब बेंगोल का सारा लगभक इलाका मिल गया उसका बाद ब्रिटिस स्टार्टर एक्स्टें प्रिया बढ़ाते चले जाएंगे तो उसके लिए काफी सारा पॉलिसीज लाए उन में से दो पॉलिसीज के बादे में हम लोग पढ़ेंगे एक था डॉक्टरिन अफ लैप्स और दूसरा था सफसेटी रेलाइस इन दोनों के बादे में हम पढ़ेंगे तो पहले पढ़े लेकिन यह सचा ही नहीं है फिर भी आप याद रखना अगर कभी कोई आपको पूछ दे जैसे के सबसेटीर अलाइनस बूक में में मेंशन है लौर्ड रिचाड वेल से लिलाए थे तो आपको कोई पूछ देंगे डॉक्टरिन अफ लैप्स किस के पिरिड में आया था तो लेकिन यह ओरिजिनेटर नहीं थे ठीके कुछ हिश्ट्री बुक्स में उन्हें बताया गया लेकिन यह ओरिजिनेटर सही में नहीं थे अब डॉक्टर लैप्स है क्या पहले जमान में कोई भी राजा का अगर लड़का ना हुआ तो अपने गोद ले लेता था बच्चा औ और वो एक राजा का मनने का बाद वो राजा बन जाता था लेकिन बृतिसर बोले कि कोई भी अगर राजा का लड़का अपना biological son नहीं है तो वो state अपने आप बृतिस का अंदर आ जाएगा अपना राजा का मौत का बाद थीक है इसे बोलते हैं Doctrine of Plex. According to this policy, the British declared that if a king died without a natural hire, his kingdom would be taken over by the British. इससे उन्हें जहांसी मिल गया, नागपूर मिल गया, और भी बहुत सारे छोटे-छोटे स्टेट मिल गया. ठीक है? अब पढ़ेंगे Subsidiar Alliance. ये बहुत ही critical policy है, Lord Willis लिखा, Lord Richard Willis लिखा. वो governor general थे, इंडिया का governor थे, 1798 से 1805 था. इस policy में हुआ, ये चार stage के थ्रोस ये policy आपको बुक नहीं दिया गया है, जब बड़े होंगे हैं तब पढ़ेंगे आप, ये चार stage में policy थी. मैं चारो step नहीं बताऊंगा, बस आपको shortcut में बाल रहा हूँ, आप सुन लिजिए, समझ लेंगे, कि Britishers बहुत powerful थे, तो इंडिया में उस दोरान एक राजा दूसरा राजा से fight करता रहता था, अपने area को extend करने के लिए, तो ये क्या होता था, Britishers एक राजा का पास गए, और बोले, कि हम आपको हर आपका youth में, हर आपका fight में मदद करेंगे, हमारा soldiers आएंगे, आपको मदद करेंगे, ठीके, तो king agree हो गया, कि चलो, इसके वदल में हमें क्या होगा, कि हमारा एक छोटा सा टुकडा, सैनिक का एक टुकडा, एक soldiers का एक group, आपका यहां रखना पड़ेगा, कि आपको अचाना कोई अटाक करते, तो आपका soldiers उपना trend नहीं है, हमारा soldiers ज़्यादा trend है, तो उन्हें रखना पड़ेगा, यह से करके वो घुषते थे, फिर बोलते थे कि आपका soldiers को हम trend करेंगे, इसे करके वो उनका soldiers थे, उन्हें ले जाते थे, अपने trend करते थे, फिर राजा को देते थे, लेकिन जब वो राजा को देते थे, तब बोलते थे कि हम आपका soldiers को trend किये, हमारा money expenditure हुआ, हमारा time expenditure हुआ, इसके बदल में हमें कुछ चाहिए, हमें आपका आदमी और नहीं चाहिए, हमें आपको protection देंगे, हम आपका soldiers को trend करा दिये, आपको किसी से ड़नने के कोई ज़रूत नहीं है, इसके बदल में हमको money चाहिए, money कहां से आएगा, tax से आएगा, इतना ज़्यादा tax charge करते थे, यह राजा दे नहीं पाते थे, तो राजा जब जे नहीं पाते थे, वो एक एक टुकड़ा लेके चले जाते थे, इतना टुकड़ा हमारा नाम कर दो, आप तुमारा tax माफ हो गया, इतना टुकड़ा हमारा नाम कर दो, आपका tax माफ हो गया, इसे करते करते पूरा राज्य लेग बठते थे इसे बोलते थे सबसिडिरी एलाइंस ये बहुत ही इसमें से काफी सारा स्टेट को लेने में कामियाब हो गए थे याद रखना बच्चो निजाम और फाइदराबाद पहले स्टेट था जो कि चला गया था एकसेप्ट के लिया इस सब एकसेप्ट कर लिये थे कि हमें हमारा जो एनिमीज है उसे आप प्रोटेक्शन दो और आप जो चाहिए ओमर्जी कर लो दे आको या रखना नहीं है आपको बुक्त नहीं है बैस आपको जान करी कि लिए कि ये सबस्टेट अले हैं क्योंकि उनको आस बला अपना इंवी से अपना रा इस्टेट पो गवाना नहीं था ब्रिटीस ही ले ले इसे है कोई मतलब नहीं है ठीके उसके बाद बचो brittisers का area बड़ते चला गया जैसा area मौनोपली बड़ता चला गया वह जादा से जादा exploitation करना सुरू कर दिए Exploitation का मतलब क्या है जुल्म बढ़ाना चले गए बढ़ाते चले गए केसे जुल्म बढ़ाते चले गए India once they were firmly established in India the British started using many unfair means to achieve their aim to getting rich ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने के लिए वो बहुत सारा ऐसा काम किये जो कि Indian economy को और गुएक से weaker करते चले गया पहले बात farmer से उलग सुरू किये farmer को torture करना सुरू किये कैसे बहुत heavy taxes लगा दिये चाहे आपका फसल उजड गया आपका फसल कुछ भी drought के वज़े से या flood के वज़े से कुछ भी वज़े से आपका फसल हो या ना हो आपको certain amount of high amount of taxes देना पड़ेगा इससे हुआ क्या farmer और भी गरीब होता चला गया become very poor उसके बाद आए जो handcraft करते थे जो waiver थे उनके ओपर उनके जो cloth थे वह बहुत कम दम में बेचेंगे और बिटिस से cloth से एक बात आपको जानना चाहिए बिटिस में मतलब इंग्लंड में बहुत ज्यादा थंड होती है तो वहां पर cotton नहीं होगेगी cotton को hot climate चाहिए hot and dry climate तो इंडिया से cotton ले जाते थे फिर आपना factory में कपड़े बनाते थे और इंडिया पर आके high rate में sell करते थे इनका policy था ठीक है और सबसे important बात हो कि इंडिया में factory establish करने नहीं देते थे इंडियांस को कोई भी इंडियांस अपना इंडिया में factory नहीं बना पाएगा ठीक है तो इसी वह exploitation करते रहे ठीक है इसका result क्या होगा जब इतना exploitation करेंगे तो revolt automatic आएगा बच्चों आपको कोई भी जात्ती करेगा आपको कोई भी एतना हैरान परेशन करेगा तो आप तो आवाज उठाओगे कितना सहने का limit होता है कितना सहेंगे फिर आया the great revolt of 1857 यह इंडियान हिस्ट्री में great कोई सिपाही विद्रों को बोलता है पहल हिस्ट्रीयन बोलता है कि यह जो रिवॉल्ट आप फिप्टी ऐटिन फिप्टी सबना इसे बोलते हैं पहला स्टेप इंडियन इंडिमेंडेंस में चलो पहले से आपको कोई मतलब नहीं है हम पढ़ेंगे रिवॉल्ट आप पढ़ेंगे और आखरी में क्यों यह फेल हो ग ठीक है तो पढ़ते हैं कुछ major causes तो बच्चो major causes में क्या है पहला major causes है economy causes economy causes मैंने बताया आपको अभी जो बताया वो था economy causes फार्मर्स फार्मर्स पोर से पोर होते गए heavy taxes उनके उपर लेविस कर दिया गया waiver को का जो भी cloth बहुत कम पैसा में बेचने पर मजबूर कर दिये फिर अपने सारे cotton ले गए और आपने जो कपड़े थे उन्हें बहुत high rate में बेचने चले गए तो इंडियन economy विक से विकर होता गया तो यह cost था यह economy cost था ठीक है बच् फिर पढ़ेंगे बचो political cause political cause क्या था मैंने हमने अभी अभी पढ़े political cause क्या था जैसा subsidiary alliance हो गया doctrine of labs हो गया इसके वैसे इंडियन्स जो थे इनके अंदर बहुत भुस्सा पैदा हो गया कि कोई आके बोल देगा आपको कि चलो आपका लड़का नहीं हुआ हम आपका राज ले लेंगे यह सा थोड़ी नहीं होता है तो इंडिया का अंदर एंगर बढ़ता चला गया फिर subsidiary alliance भी same effect डाला इंडियन्स का अंदर तो एक political cause हो गया फिर आया administrative cause यह administrative cause क्या है यह की जो administrative cause था एड्मिस्टेटिव पॉट्स यह होता है कि बच्छो बिटी सर्सलोग का पावर बहुत बढ़ गया तक करफशन बहुत बढ़ गया अपना मनमर्जी करने लगे जिसे चाहे कोई लो नहीं था सटन एमाउंट ऑव लो नहीं था अपना मर्जी से लो बना दिये किसी को कोई भी पनिस्मेंट दे दिये चोटा सा बात के लिए आप उसको फासी पर लटका दिये उसका गोली मार दिये कुछ भी कर दिये यह करफशन बढ़ गया था और अपना मर्जी से सासन करने लगे थे तो यह एक रिभोल्ड का बीच बो रहा था ठीक है फिर आया सोशियल रिलिजिय प्रफा बाल विभाप्रथा आपका उडो मेरिमेरेज आक्ट ओंपेंश का एडूकेशने सब इंप्रिटिसस लग इंट्यूस की ति सती प्रफा को आपको बंद करना पड़े और सती प्रफा क्या है सती प्रफा है और एक हज़्मेंड का इंतिकाल हो जाता है तो वाइब क का पती मर जाने का बाद उसका अपना जान अपना उसके चिता का आग में देना पड़ेगा ये एक बहुत ही क्रुएल पॉल्ट रिच्वल्स था इंडिया में उसे ब्रिटिस लोग बंद करवा दिये थे तो कुछ हिंदू सोचे कुछ हिंदू क्यों कि हमारा रिलीज्जं को चैंज करने का कोशिस कर रहे हैं थीक उनको गुस्सा दिला दिया फिर था अईumb जआ दूबारा मेरेज करने का जबाएग्य नहीं थे कोई परमिशन नहीं थे ब्रिटिस थो सहले कि यह करने मेरे इस दुबारा करने का हग है फिर ओमेंस का एजूकेशन को इंट्रोडूस कर दिये जो कि इंडियन्स को पसंद नहीं आया यह एक कॉजस था फिर आया इंफ्लूएंस ऑफ आउटसाइड इफेंस यह क्या है जो फस्ट आपगान वार हुआ था जैसा कि आपका पंजाब वार हुआ था और भी छोटवटे कुछ वार हुआ था उससे इंडियन्स को यह पता चल गया था कि ब्रिटिस को हराना पॉसिबल है इंपॉसिबल नहीं है ब्रिटिस इतना पाउर्फुल नहीं है जिक उनको हराया नहीं जा सकता फिर आया डिसकंटेंड अमंग सिपोई सिपोई लोग को एक पर्टिकुलर टाइम पिरिएड के लिए दिया गया था कि वो फॉरंस में जाएंगे मतलब अपना देश से बाहर जाएंगे समं अंदर पार हो जाएंगे उनका कास्ट चले जाएगा वह अपना कास्ट में नहीं रहेंगे तो यह एक मतलब रिवोल्ट का बीच बहता चले गया ठीक है अब डिटेल्स में पढ़ते हैं यह स्पार्क कहां से शुरू हुआ पहले सबका दिल में गुस्सा है सबका दिल में अब कोई तो स्टार्ट करना चाहिए कोन स्टार्ट पहले करेगा यह स्टार्ट किस ने किया था इंडिया का जो स्टार्ट किया थे इसका एक्जाक्ट रिजिन क्या है इंट्रडक्शन आप दे एंफिल्ड राइफल यह राइफल है यह राइफल का जो गोलिया होते थे ज उसके रहता था उसको अपने मुह से बाइट करने का बाद इसे लिकालने का बाद गन के अंदर उससे डालना पड़ता था इसका मतलब क्या हुआ? जो इंडियन का हिंदू और मुस्लिम सोल्जर्स थे ओव सोचे जो यह अपना religious sentiments के against है ठीक है तो उन्हें मना कर दिये कि नहीं हम यह use नहीं करेंगे ठीक है the 19th native infantry at बरहंपूर which refused to use the newly introduced enfilizer यह पहले था 19th native infantry बरहंपूर यह पहला एक unit था जो पहले बार मना कर दिया हम enfil rifle को नहीं use करेंगे enfil rifle को यह हम नहीं use करेंगे फिर mangal pande के बारा में आप लोग सब को जानते हो 34th native infantry से mangal pande थे जिन्होंने की और एक कदम आगे जाके वो क्या करें अपना sergeant major को गोली मार दिये बरहंपूर में फिर उन्हें काबो कर लिया गया फिर एक छोटे छोटे बड़े ऐसे होते चला गया जितना इंडिया का soldiers थे ब्रिटिस के आर्मी में वह आपना revolt दिखाते चले गए ठीके बचो मंगल पांडे 34 जिनने जानना चाहिए दिल है जिल चस्ती है 34 नेटिव इंफेंट्री से थे यह नहोंने अपने नेटिव इंफेंट्री से थे अपने मेजर को गोली मार दिया था फिल्म है मंगल पांडे के उपर अगर किसी ने देखा होगा तो बहुत अच्छा बात ठीक है बचो उसके बाद रिफर्ट एक्जाक्ली स्टार्ट हुआ था मेरट से कहां से बचो मेरट से स्टार्ट कर गया था स्प्रेड कर गया था है उसके बाद फार्मास जोइन कर गए क्राफ्स पॉर्स जोइन करे अदर सेक्शन ऑब दा इंडियन सोसाइटी भी धीरी धीरी जोइन करने लगे लेकिन एवरी सेक्शन जोइन नहीं किये थे बच्छो यह सबसे बड़ा ड्रॉबेक्स थ क्षर तो डेली डेली इसका जो बहादूर साज जाफुर्वर था झो लास्ट मुगल एंपरइयर उसे जाके अपना किंग डिक्लार कर दी ठीके उसे जाके अपने किंग डिक्लार कर दिये उसमें इंडियन डूलर्स रानी लख्मी भाई, जहांसी सिथे, नाना साहर, तांतिया टॉपे उनर सिंग, ऐसे बहुत सरा किंग उसमें जॉइन किये ये दो साल तक चला उसके बाद, ये दो साल का बाद तो नहीं पढ़ेंगे बचो, बस अब रीजीन जान लीजिए जो पाँच रीजीन के विए से बेसिकली फेल हुआ था अल इंडियन पाटिसिपेंट्स वाज एफसेंट अल इंडिया पाटिसिपेंट्स नहीं था बचो स्रिफ सेंट्र इंडिया नॉर्धन इंडिया था यिस्ट् वेड्ट और साउथ नहीं थे स्रम जाहेंगे director किशंड्स नहीं थे किशंड्स करेंगे lost जो लैंड्लोड्स थे, जो महाजन थे वो नहीं आए थे उसमें, उन्हें नहीं चाहे थे, वो चाहते थे कि ब्रिटिस रहे, वो ब्रिटिस का काम करेंगे, ठीके, पोँ आमस एपकोदिक पहले पहले से प्रीजिशन, कुछ नहीं था, suddenly उठे, एक revolt शुरू कर दिये, कोई coordinate नहीं, कोई organization नहीं, कुछ नहीं, किसी को भी king बना दिये, जो बुढ़ा, 70-70 साल का बुढ़ा है, उसे जाके king बना दिये, कोई कुछ organized way में नहीं हुआ था, no unfilled ideology, यह क्या है, हर किसी का ideology सेम नहीं था, कोई चाहता था, अपना राज्य बापस चरने के लिए, कोई चाहता था कि Britishers को, हमारा उपर बहुत torture किया है, तो हम उन्हें torture करेंगे, हर किसी का ideology, यह नहीं था, कि Britishers को अपने देश से उखाड फेकेंगे, यह ideology नहीं था, हर किस हार चुके थे, the revolt was a turning point in Indian history, यह क्यों Indian history में एक turning point है, इसलिए क्योंकि इससे दो चीज़ सामने लिकल के आए, पहला East India Company का rule जो था, वो खतम हो गया, इसका मतलब किया British छोड़ के हमें चले गए, नहीं बेच्च, यह हम लोग direct control में आगे British Crown का, बिटिस में जो इस आसन चल सब्सक्राइबालों जो हमें जो करते थे, क्योंकि हम एक rule के अंडर आगे, यह सबसे बड़ा major problem था, हम लोग आप strike कर सकते हैं, हमारे grievances उनका तक पहुंचा सकते हैं, अब धिरे-धिरे paper media आएगा, electronic media, सब मीडिया धिरे-धिरे धिरे आएगा, हमें धिरे-धिरे education बढ़ को realize हो गया, कि अगर पूरा इंडिया एक जूड हो जाता, यह सिर्फ नौर्थ इंडिया और साउथ इंडिया दो साल लड़ ली, अगर पूरा इंडिया एक हो जाते हैं, तो ब्रिटिस को हराया जा सकता है, हम लोग यह battle जरूर सक्सेस होते हैं, ठीके बच्चों, यह दोन थेंक यू बच्चों, हैव ए ग्रेट डे